Welcome on mystudydost YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ और आगे भी कुछ दिनों तक रेगुलर वीडियोज़ अभी आपको नहीं मिलेंगे। सो गाइज़, आज का जो इम्पोर्टेंट वीडियो था ये कुछ इस रिगार्डिंग था कि बहुत सारे लोगों को अभी इंतज़ार था कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आपका जो है पीएसएल आ जाएगा और उसके बाद में जनवरी में आपको ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा। एनरोलमेंट लिस्ट भी अभी आना बाकी है। तो ये भी जो इंटेक था जो होने वाला था आपका एक दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, इसके बारे में मैं थोड़ा सा बात करने वाला हूँ क्योंकि देखिए ये जो है लास्ट दिसंबर उन्होंने बोला था कि ये लास्ट दिसंबर तक जो है ये रिलीज़ कर देंगे, ठीक है, लेकिन अभी तक ये पीएसएल नहीं आया है। आपको पता है कि बारह जो रिक्रूटमेंट रैली हुई थी इससे पहले, जैसे कि जनवरी फरवरी में या अभी अभी सितंबर अक्टूबर में हुई है, उसके अलावा भी जो रिसेंट में दिसंबर में जो रिलीज़ हुए हैं उनका जो है कुछ काम अभी भी पेंडिंग होगा या ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि अभी उनकी रिक्रूटमेंट रैली हुई है, उसके बाद उनका मेडिकल है, उनके डाटा को प्रिपेयर करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, इस वजह से इसको थोड़ा सा अभी डिले किया गया है, ठीक है। तो ये जल्द ही, मतलब आप ऐसा समझ सकते हैं कि ये कभी भी आ सकता है, ठीक है, या फर्स्ट वीक में नहीं तो सेकेंड वीक में तो ये डैम श्योर आ ही जाएगा जो पी एस एल है आपका, ठीक है। इसके अंदर जो है उन लोगों को भी शामिल किया गया है जो पिछले बार बाहर हो गए थे किससे, एनरोलमेंट से, और जिनका नाम पीएसएल में आया था। अभी देखिए सभी का नाम आएगा या नहीं आएगा ये कंफर्म नहीं कह सकते, लेकिन उनको भी शामिल किया गया, ऐसा नोटिस पहले डाला भी गया था। उन लोगों को सबसे ज़्यादा इंतज़ार, इसीलिए वो लोग बार बार मैसेज कर रहे हैं Instagram पे। तो इसके रिगार्डिंग मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाते हैं। कुछ और अपडेट भी थे जो कि नई वैकेंसी के रिगार्डिंग भी आप लोग पूछ रहे थे, Navy में भी वैकेंसी की बात हो रही थी और Coust Guard की मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। देखिए सबसे पहली जो डाउट थी मैंने आपको क्लियर कर दी कि ये कभी भी आ सकते हैं, मतलब आप ये समझ लीजिए। और इसमें जो है जिन कैंडिडेट का नाम आएगा वो सेलेक्ट होंगे, फिर उसके लिए उनके बाद में एक एनरोलमेंट लिस्ट जारी होगा, तो उनमें जो है जिन लोगों को जितना रिक्रूटमेंट हो वैकेंसी होगा उसका अकॉर्डिंग जो है वो बन जाएगा, ठीक है। अब ये भी था कि देखिए पीएसएल आपको पता है कि पीएसएल में प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट है, इसका कंफर्म नहीं बोल सकते कि इसमें सिलेक्शन हो गया है, ये प्रोविजनल है और ये जो है आपका मेरिट बेस पे बनता है। मेरिट में मतलब ये कि आप ये जो मेडिकल में फिट हो या अनफिट हो उसका स्टेटस दिखाया जाता है, और अनफिट लोगों को भी पीएसएल में लिया जाता है क्योंकि उनके मार्क्स अच्छे होते हैं, ठीक है। ये मेरिट पोजीशन दिखाता है और एनरोलमेंट में उन लोगों को लिया जाता है जिसमें मेरिट पोजीशन नहीं दिखाया जाता, जो लोग जो है फाइनली सेलेक्ट हो चुके हैं, ठीक है। उसमें भी दो लिस्ट निकाली जाती है, एक तो एनरोलमेंट लिस्ट होता है, एक एडिशनल एनरोलमेंट लिस्ट होता है, ठीक है, जिसको आप वेटिंग लिस्ट भी बोल सकते हैं इस तरह से। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए और जल्दी ये अभी आपके सामने आ जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। कुछ अपडेट जैसे ही आएगी चैनल पे वो अपडेट के लिए मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, ठीक है। और कुछ जैसी अपडेट होती हैं जिनके लिए वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं होती, वो डायरेक्टली मैं Instagram पे भी, सॉरी Instagram पे तो नहीं कर पाता हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो टेलीग्राम चैनल है अपना, ठीक है, इसका जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, या आप mystudydost, ठीक है, ये सर्च करके आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे सारी अपडेट्स जो है आपको मिल जाते हैं। और कुछ भी नया जो मैं करने जाता हूँ उससे पहले आपसे पूछना हो कुछ भी, तो वो सारी चीज़ मैं वहाँ पे करता हूँ। अब थोड़ा सा सेकंड क्वेश्चन जो आपका है इसके रिगार्डिंग मैं बात कर लेता हूँ कि Airforce में जो नया वैकेंसी है ये कब आएगा। देखिए नया वैकेंसी Airforce तभी जारी करता है जब पहले वाला वैकेंसी का जो है सारी चीज़ें वो क्लियर हो जाती हैं। तो जैसे ही इसका पीएसएल आ जाएगा तो पीएसएल आने के बाद में जो है इस वैकेंसी के बारे में सोचा जाएगा, जो कि इंटेक होगा इसका एक दो हज़ार बाईस, ठीक है। इनके नेक्स्ट ईयर जनवरी के अंदर इसका जो है ज्वाइनिंग दिया जाएगा। तो इसके लिए जो है अभी एग्जाम जो है मार्च में तो शायद पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि अभी वैकेंसी नहीं आया, तो अप्रैल में कराया जा सकता है, ठीक है। तो ये हो सकता है। अभी तैयारी आप रखो, देखिए वैकेंसी तो डैम श्योर आएगा ही आएगा हर इंटेक के लिए, और इसके लिए जो है ऑनलाइन ही होगा सारा प्रोसेस जैसा होता था। और इसके लिए वैकेंसी जैसे ही पीएसएल आएगा उसके बाद में वैकेंसी कभी भी आ सकता है, लेकिन आप इतना मान के चलिए कि मिड जनवरी में तो ये आ जाएगा जहाँ तक है, क्योंकि अगर सेकेंड वीक में वो आ जाता है तो सेकेंड वीक के बाद में वो थर्ड वीक में आ जाएगा, यहाँ तक के वैकेंसी है, ठीक है। और जो भी अपडेट होगा इसके रिगार्डिंग भी आपको बता दूंगा, ठीक है। उसके बाद में Coust Guard के फॉर्म देखिए आपके स्टार्ट हो चुके हैं। ये जो है आज, यानी कि जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ फाइव जनवरी से उन्नीस जनवरी तक। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था जो, क्योंकि देखिए वैकेंसी का नोटिफिकेशन पहले ही आ गया था, और फॉर्म अभी स्टार्ट हुए हैं तो कुछ लोग तो शायद ध्यान ही नहीं होगा उनको। एक बार फिर से बता देता हूँ, पाँच जनवरी से उन्नीस जनवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। इसके लिए फ़ीस भी रखा गया है। इसके पर्टिकुलर एक वीडियो में बनाने की सोच रहा हूँ, और वो अगर आप बोलेंगे कमेंट सेक्शन में तो मैं बना भी दूंगा। उसमें फॉर्म भरने का बहुत लंबा प्रोसीजर उन्होंने दिया है, उसमें रजिस्ट्रेशन भी करना होगा, और रजिस्ट्रेशन के बाद में कुछ फ़ोटो वगैरह के लिए आपको पता है सलेट वाला फ़ोटो चाहिएगा, उस पर डेट ऑफ फोटो लिखा होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ ज़रूरी नहीं है, और नाम, ठीक है। नाम भी ना लिखें तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ब्लैक स्लेट होना चाहिए, उस पर वाइट चौक से आपके जो है चेस्ट के सामने रखे हुए हैं, जैसे Airforce में आप फोटो क्लिक करवाते हैं उस पर नाम और अपना डेट ऑफ फोटो DOP, बस इतना ही दोनों चीज़ें चाहिए। और भी बहुत सारी गाइडलाइन है। अब कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि वहाँ पे वैकेंसीज कम है, किसका अप्लाई करूँ, टेंथ लेवल वाला ट्वेल्थ लेवल वाला। देखो एक बार फॉर्म आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको फीस पेमेंट की ज़रूरत नहीं है, जिसका इसमें जो है कास्ट के अकॉर्डिंग जो है अलग अलग रिजर्वेशन भी दिया गया है, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। और फीस भी बहुत ज़्यादा नहीं है, ढाई सौ रुपये पेमेंट है, वो आपको करना पड़ेगा। इसके रिगार्डिंग मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बना ही दूंगा आपके लिए, और उसको जो है आप ज़रूर देख लीजिएगा। अगला अगर मैं बात करूँ तो आप बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि Navy वैकेंसी निकालना ही भूल गया। देखिए Navy को भी वैकेंसी निकाल देना चाहिए, because वहाँ पे उन लोगों ने जो है अभी ज्वाइनिंग के लिए सबको S S R double A का जो है पूरा काम हो गया उनका। अब जैसे Airforce का तो अभी पेंडिंग है तो वो नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में नहीं सोच रहे हैं, लेकिन इनका काम अभी पूरा हो चुका है तो इनका वैकेंसी अभी आ जाना चाहिए। लेकिन अभी भी इसका वैकेंसी नहीं आया है और इसमें कुछ एज रिलैक्सेशन के भी बात होनी चाहिए, क्योंकि इन्होंने जो है ऐसा कोई काम नहीं किया। जैसे Airforce ने तो दो इंटेक हैं, वो दोनों के दोनों पूरे करवाए हैं, जैसे जैसे भी कैसे भी कैंडिडेट को लिया हो, चाहे पहले वाले कैंडिडेट को या रैली निकाल के, लेकिन इनका ऐसा कोई सीन नहीं था। तो अगर वो नई वैकेंसी आनी है तो उसमें सीट भी ज़्यादा होनी चाहिए, इसके अलावा एज रिलैक्सेशन भी लोगों को मिलना चाहिए, क्योंकि जिनका एक चांस था वो तो चला गया है, ठीक है।
तो इसके रिगार्डिंग अभी तो हम कुछ ऐसा नहीं कह सकते, वेट ही हमें करना पड़ेगा, लेकिन जल्द ही ये वैकेंसी भी आपके सामने आएगी, क्योंकि इतना ज़्यादा डिले इसका भी नहीं हो सकता। तो इसके लिए भी वैकेंसी जल्द आने की संभावना है। ऐसा मैं कोई ये तो नहीं कह रहा हूँ कि कल आ जाएगी परसों आ जाएगी, लेकिन ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जल्दी इसके लिए भी वैकेंसी आएगी, क्योंकि देखिए ऐसा तो है नहीं कि वैकेंसीज आना ही बंद हो जाएंगी, आप तैयारी रखिए, वैकेंसी ज़रूर आएगी। ओके, उसके बाद में अब हम जा बात कर लेते हैं सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो कि Airforce का Phase 2 अभी स्टार्ट होने वाला है। आपको पता है कि 11 जनवरी से ये 25 जनवरी के बीच में चलने वाला है और ये जो इंटेक होने वाला है आपका, ये आप सभी को पता है कि ये दो दो हज़ार इक्कीस इंटेक के लिए जो है वैकेंसी का इसका Phase 2 चल रहा है। इस Phase 2 के अंदर आप सभी को पता है कि ग्रुप डिस्कशन होगा, जीडी होगा, रनिंग हो गया, कदम दाल अभी भी ये थोड़ा सा सस्पेंस बना हुआ है, लेकिन अभी कुछ भी हो सकता है, ये श्योर कुछ नहीं कहा जा सकता। जैसे ही फर्स्ट डे को कैंडिडेट जाएंगे उनसे रिव्यू मिलेगा, उसके रिगार्डिंग सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, ठीक है। लेकिन आपको एक चीज़ यही कहूँगा कि रनिंग आप करते रहिए, उसमें भी आपका फिटनेस अच्छा रहेगा। अभी भी अब जैसे पहले से कुछ लोग कर ही रहे होंगे, लेकिन अभी भी जैसे मैं बात करूँ तो 5-6 दिन का टाइम है, ऐसा बहुत ज़्यादा हार्ड रनिंग नहीं है इसके अंदर। देखिए अगर नॉर्मल कैंडिडेट जो है 6:30 के अंदर कर सकता है, पुशअप्स हैं, सिटअप्स हैं, स्क्वाट्स हैं, ये सारी चीज़ें नॉर्मल हैं, आप Phase 2 के अंदर फिजिकल में कर सकते हैं। उसके अलावा जो 81 टेस्ट होता है, एडेप्टेबिलिटी टेस्ट 1, जिसमें आपका साइको के कुछ क्वेश्चन होते हैं और DFT का भी कुछ टेस्ट ऐसा होता है। अब ये होगा या नहीं होगा DFT, इस बार इस पर भी कुछ कमेंट्स आए हैं कि ये हो सकता है कि एलिमिनेट कर दिया इसको, लेकिन अभी श्योर नहीं कह सकते इसके बारे में भी। जो भी अपडेट होगा वो फर्स्ट डे को जैसे कैंडिडेट का रिव्यू आएगा उसमें पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर होता भी है DFT test तो उसमें आपको पता है कि जो आपका फेज़ 1 हुआ था उसके जो इंग्लिश के क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस ही आपसे 20 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बिल्कुल नॉर्मल होता है, वो ऑलमोस्ट सब कैंडिडेट वो क्लियर कर लेते हैं। ऑल राइट, उसके बाद में 81 टेस्ट में आपको पता है साइको के कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और वो क्वेश्चंस के साथ में 4-5 क्वेश्चन रीजनिंग के होते हैं, वो सारा क्वेश्चन आप कर लेते हैं आराम से। वो ऑफलाइन बेस पे वो एग्जाम होता है, एक घंटे में आपको इसका रिजल्ट भी बता दिया जाता है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये 82 या आप इसे GD बोल सकते हैं, GD होता है और ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा कैंडिडेट एलिमिनेट होते हैं। आपको पता है कि एक टॉपिक दिया जाता है, उसके बाद में उसके बारे में आपको ओपिनियन देना होता है, अपना इंट्रोडक्शन भी होता है, उसके साथ में तीसरा पार्ट होता है कि ग्रुप में डिस्कस करना होता है। ये तीनों चीज़ें आप कर लेते हैं, उसके बाद में आपको जो है वहाँ से आपका जो मेडिकल डेट है वो दे दी जाएगा कि किस डेट को आपका मेडिकल होगा, कहाँ पे आपका मेडिकल होगा। मेडिकल के बाद में बस PSL आना होता है, वो PSL आपका जो है 30 अप्रैल को आ जाएगा, ठीक है। तब तक ये सारा काम हो ही जाएगा। तो होपफुली ये सारी चीज़ें आप Phase 2 की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जो भी कैंडिडेट जाने वाले हैं सभी को ऑल the best और अच्छे से आप प्रिपेयर कर रहे होंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताना चाहूँगा कि हमने जो ग्रुप डिस्कशन के लिए जो E-book निकाला था, काफ़ी अच्छा आपका रिस्पॉन्स रहा और उसके लिए तो आपका धन्यवाद। और अभी भी अगर आप उसे लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, आज लास्ट डे है, उस ऑफर भी चल रहा है एक तरह से आप कह सकते हैं, जस्ट 30 रुपीज़। देखिए ये बहुत बड़ी अमाउंट नहीं होता, आप ये आप कह सकते हैं कि ये आपके लिए एक हेल्पफुल मटेरियल है जो आप इसको पढ़ सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने बहुत पहले ले लिया था जब मैंने फर्स्ट लॉन्च किया था और उन्होंने अब तक पूरा भी कर लिया है। लगभग इसमें 20 टॉपिक्स तो ये हैं जो आपकी रिसेंट के टॉपिक और प्रीवियस ईयर के एग्जाम के बेस्ट पे प्लस नाइन टॉपिक जो है इसका फर्स्ट एडिशन आया था, उससे मैंने रखे हैं जो कॉमन नहीं थे, एक्स्ट्रा टॉपिक हैं, तो उनको आप पढ़ सकते हैं। मेनली यहाँ पे यह था कि आप इसको कॉम्प्रिहेंसिव की तरह लें, इसमें जितना पढ़ेंगे, जितना चीज़ें आप जो है एक पे एक पेन को भी रखिए, जितने टॉपिक्स हैं उन सभी के अंदर चार चार पाँच पाँच लाइनें आप अपनी बना के रखिए, उनको कैसे भी करके रट लीजिए, सेम जाके आप वहाँ पे बोल सकते हैं, लेकिन वो खुद के मन से बनी हुई होनी चाहिए, क्योंकि वो अगर आप किसी से कॉपी भी करते हैं तो फिर वो हो सकता है कि कैंडिडेट का मैच होगा तो उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। सेम आप नहीं बोल सकते जो एक कैंडिडेट ने बोल दिया, अपना खुद का थॉट बनाइए। देखिए एक टॉपिक के बारे में आप चार पाँच चीज़ें कुछ भी सोच सकते हैं, अगर आप हिंदी में सोच सकते हैं हिंदी में सोचिए, उसको ट्रांसलेट करके जैसे भी करके लिखिए। इंट्रोडक्शन भी उसमें पूरा बताया गया है कि कैसे आपको बोलना है, और बस कॉन्फिडेंस थोड़ा सा रखिए, उसके अलावा सब कुछ बेस्ट ही होगा। ऐसा नहीं है कि आपने मतलब एकदम एक्यूरेट इंग्लिश नहीं बोला या कुछ ऐसा हुआ तो आपको डायरेक्टली निकाल देंगे। देखिए इतना उनका मोटिव भी ऐसा नहीं होता कि वो बस सबको कैंडिडेट को निकालने का ही काम है। ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूँ ऑन एन एवरेज तो लगभग अगर दस से पंद्रह का ग्रुप होता है तो उसमें से ऑन एन एवरेज दो से चार कैंडिडेट आउट होते हैं। ये एवरेज की बात कर रहा हूँ, कुछ केस में क्या होता है कि पाँच से सात कैंडिडेट भी आउट हो जाते हैं, कुछ केस में ऐसा होता है कि एक से दो ही कैंडिडेट आउट होते हैं, तो एवरेज निकाले दो से चार कैंडिडेट, ठीक है, इतना ही आउट होते हैं। लेकिन अब उसमें आपका नाम आएगा या नहीं आएगा ये चीज़ का थोड़ा सा मैटर करता है। उसके लिए आप बस इतना कॉन्फिडेंट रखिए कि आप ये मत सोचिए कि क्या होगा, बस जो कर रहे हैं आप अपना बेस्ट करते रहिए, ठीक है। तो बस इतना ही है अभी के लिए। कुछ डाउट हो तो बेझिझक आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके अलावा Instagram पे पर्सनली मैसेज करके भी मुझे पूछ सकते हैं, उसके लिए भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Instagram का भी आईडी भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, मनीष धनखड़ इलेवन के नाम से आप सर्च भी कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जो भी डाउट आप पूछ सकते हैं। ओके, और इसके अलावा आप Instagram नहीं चलाते कोई दिक्कत नहीं है, mystudydost@gmail.com यहाँ पे आप बेझिझक मेल कर दीजिए, कुछ भी डाउट होगा आपका जो भी पर्टिकुलर, या तो E-book के रिगार्डिंग हो या कुछ भी नोट्स के रिगार्डिंग हो या कुछ भी हो, जो भी आपके एग्जाम में आपको जो है लगता है कि इस चीज़ का डाउट अगर मेरा क्लियर हो जाए तो मेरे लिए फ़ायदा होगा, तो वो पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच अभी के लिए। अभी नेक्स्ट क्या करना है, कैसे करना है, जल्दी आपको चैनल पे इसके रिगार्डिंग पे अपडेट कर देंगे। और उसके अलावा आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले, वहाँ पे जो भी क्वेश्चंस जो भी होंगे वो सारी चीज़ें आपके लिए अपडेट कर दी जाएंगी। थैंक यू सो मच अभी के लिए, bye bye, take care, all the best.